प्यारे और अज़ीज़ तलबा, अस्सलाम वालेकुम। आप तमाम का e-learning school app में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। अज़ीज़ तलबा, हमने कक्षा छठी विषय Hindi की दूसरी इकाई की दूसरी कविता एक किरण, इसको तरन्नुम के साथ में पढ़ा भी और सुना भी। अब हम इसे समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम कवि का परिचय जान लेते हैं। इस कविता के जो कवि है उनका नाम है श्री प्रसाद जी। इनका जन्म 5 जनवरी 1932 को पारना, आगरा, उत्तर प्रदेश में हुआ। इन्होंने बच्चों के लिए बहुत सी कविताएं लिखी, जैसे खिड़की से सूरज, कोयल, गुड़िया की शादी, एक किरण वगैरह वगैरह। अजीज़ तलबा, एक किरण इस कविता में सुबह का मंजर बयान किया गया है। सुबह सुबह जो सूरज निकलता है उसकी जानकारी इस कविता में दी गई है। रेशम जैसी हस्ती खिलती, नभ से आई एक किरण, आंचल भरकर मीठी मीठी खुशियाँ लाई एक किरण। कवि कह रहे हैं कि सुबह की रोशनी बड़ी मुलायम होती है, नर्म होती है, नाजुक होती है, तेज़ धूप नहीं होती और आंचल भरकर मीठी मीठी है। आंचल से मुराद बहुत सारी खुशियाँ सुबह में तमाम दुनिया जाग जाती है और चारों तरफ खुशी फैल जाती है। लाल लाल थाली सा सूरज उठकर आया पूरब में। प्यारे बच्चों, सुबह का सूरज गोल थाली नुमा लाल लाल दिखाई देता है, इसलिए कवि कह रहे हैं कि उठकर आया पूरब में। पूरब, हमने चार सिमतों की जानकारी पढ़ी। Urdu में हम मशरिक, मगरिब, शुमाल, जुनूब, ये चार सिमतें हमने पढ़ी है। उसी तरह इसे Hindi में पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, ये चार सिमतों की, उसमें से एक सिमत पूरब, पूरब यानी मशरिक से सूरज निकलता है। हमें बताया जा रहा है कि सूरज पूरब से उठाया, पूरब से निकल आया। तो प्यारे बच्चों, सुबह की रोशनी पीली पीली सोने जैसी हमें दिखाई देती है, इसलिए कवि कह रहे हैं कि फिर तार सोने के तारों जैसी नभ से में छाई एक किरण। नभ, नभ इस शब्द का अर्थ होता है आकाश, आसमान। आगे कहा जा रहा है कि पड़ी ओस की थी कुछ बूंदे झिलमिल झिलमिल पत्तों पर। प्यारे बच्चों, रात जब होती है तो पत्तों पर बारीक बारीक छोटे छोटे पानी के कतरे गिरते हैं और जब सुबह दिन निकलता है, सूरज की रोशनी इन पर पड़ती है तो ये चमकने लगते हैं। तो आगे कवि कह रहे हैं कि पड़ी ओस की थी कुछ बूंदें झिलमिल झिलमिल पत्तों पर, उनमें जाकर दिया जलाकर यूँ मुस्काई एक किरण। जब सूरज की रोशनी उन पानी के कतरों पर पड़ती है, ओस के कतरों पर पड़ती है, तो प्यारे बच्चों ऐसा लगता है जैसे किसी ने दिए जलाए हो, वो चमकने लगते हैं। आगे कहते हैं कि एक किरण से बदल गया जग, चिड़िया गाती गीत चली। एक किरण से जब सुबह सुबह किरण निकलती है तो चारों तरफ रोशनी फैल जाती है, इसलिए कहा गया है कि एक किरण से बदल गया जग। और चिड़िया गाती गीत चली, चिड़िया चहचहाती है, हमने सुना है सुबह सुबह चिड़िया चहचहाती है, गोया ऐसा लगता है जैसे वो गीत गा रही हो। इसलिए कवि कह रहे हैं कि एक किरण से बदल गया जग, चिड़िया गाती गीत चली, हवा चली हिल उठे पेड़ सब, सबको भाई एक किरण। और सुबह सुबह हवा चलती है, पेड़ पौधे हिलते हैं, तो ये जो मंज़र है ये सबको भाता है। भाना यानी अच्छा लगना। आगे कहते हैं वो कि सूरज आया दिन मुस्काया, जागी दुनिया सुबह हुई। जैसे ही सूरज आता है तो दिन निकलता है और दुनिया जाग जाती है। नया नया मन ताज़ा जीवन, नया नया मन ताज़ा जीवन, जीवन यानी ज़िंदगी। प्यारे बच्चों, हम रात में आराम कर लेते हैं, हमारी थकन पूरी दूर हो जाती है, इसलिए बोला गया है कि जब सुबह होती है तो नया नया मन ताज़ा जीवन, यूँ मुस्काई एक किरण। और सब लोग सुबह सूरज निकलते ही जाग जाते हैं और तमाम का जो जीवन है वो खुशियों से भर जाता है, तमाम तरफ खुशियाँ ही खुशियाँ फैल जाती है, दुनिया, पूरी दुनिया खुशी से झूम उठती है।